भारत में सांपों और हिंदू देवी देवताओं का पुराना संबंध है। भगवान शिव अपने गले में हमेशा सांप को धारण करते हैं। हर साल नाग पंचमी के दिन आशीर्वाद पाने के लिए लोग सांपों की पूजा करते हैं और दूध चढ़ाते हैं। एक तरफ लोग सांपों से डरते हैं तो दूसरी उसकी पूजा भी करते हैं। सांप से डरना भी लाजमी है, क्योंकि अगर किसी जहरीले सांप ने किसी को काट लिया तो उसकी जान बचना मुश्किल हो जाती है। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि महाराष्ट्र में एक अनोखा गांव है जहां पर लोग सांपों के साथ रहते हैं। इसके साथ ही लोग सांप की पूजा भी करते हैं और अपने घर में भी रहने देते हैं। ये गांव महाराष्ट्र में पुणे से लगभग 200 किलोमीटर दूर शोलापुर जिले में स्थित है, जिसका नाम शेतपाल है। आइए जानते हैं कि आखिर इस गांव में क्या है कि लोग सांपों से नहीं डरते हैं और अपने घरों में रहने देते हैं। महाराष्ट्र के शेतपाल गांव में लोग सांपों का खुले दिल से स्वागत करते हैं। सबसे हैरानी की बात यह है कि लोग किसी दूसरे सांप नहीं बल्कि जहरीले सांप कोबरा को रहने देते हैं। इस गांव सांपों की आवाजाही पर रोक तक नहीं है। अब आपको ये सुनकर यकीन नहीं हो रहा होगा, लेकिन ये बिल्कुल सच है। इस गांव में कोबरा घूमते हैं, लेकिन कोई कुछ बोलता नहीं है। शेतपाल गांव में करीब 2600 लोग रहते हैं और सांप किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। यहाँ पर लोग कोबरा को घरों में आने देते हैं। गांव के लोग न सांपों से डरते हैं और न सांप किसी को कोई नुकसान पहुंचाते हैं। लोग यहाँ पर कोबरा की पूजा करते हैं। सबसे हैरानी वाली बात यह है कि अभी तक यहाँ सांप के किसी को काटने का एक भी मामला सामने नहीं आया है। यहाँ पर सांप घरों के साथ ही स्कूल के क्लासरूम में भी चले जाते हैं और बच्चे भी इन सांपों से नहीं डरते हैं। यहाँ बच्चे सांपों के बीच पलते और बढ़ते हैं। इस गांव में लोग अगर नए घर का निर्माण कराते हैं तो सांपों के लिए भी एक छोटी जगह बनवाते हैं। इस जगह को देवस्थानम का नाम देते हैं। इस कोने यानी जगह पर आकर सांप बैठते हैं। ये किसी को जानकारी नहीं है कि सांपों के साथ रहने की परंपरा की शुरुआत कब और कैसे हुई, लेकिन सांप लोगों के जीवन का हिस्सा बन गए हैं। हालांकि इस गांव में आने वाले डरते हैं तो उनको सलाह दी जाती है कि अपने साथ अंडा, दूध और अच्छी किस्मत लेकर आएं।